So our next article is addition of three numbers. अभी हमें addition करना है, उसमें three numbers आपको दिये गए हैं. So see here, Rohan has three footballs. Rohan के पास कितने footballs है? Three है. So यहाँ पर हमने three number लिख लिया है, क्योंकि three football है. और यहां three dot ले लिया है. शौरिया has one food ball शौरिया के पास one food ball है वन नमबर लिया है और one dot लिया है सानिया has five food balls सानिया के पास कितने five food balls है यह five number ले लिया है और यह five dot लिया है वके अभी इसका addition method कैसा है हम देखेंगे कि किस तरह से करते है addition so see here add two numbers first पहले तो हमें कोई भी दो नमबर को select कर लेना है addition के लिए ओके तो हम ये दो नमबर को कर लेते हैं मिंस ये 3 को और 1 को first two number है ना जो उपर के दो line में के 2 उसको हम पहले addition कर लेते हैं तो ये 3 plus 1 कर लेते हैं ओके 1, 2, 3, 4 total क्या आया 4 आया ओके तो क्या करेंगे now add the third number to the sum अभी ये जो 4 आया है ये इसका sum ये दोनों का 4 आया है तो ये 4 को अब किस में add करेंगे ये 5 में 1, 2, 3, 4, 5 ये 5 में क्या करेंगे ये 4 को add कर देंगे so ये 4 plus 5 करने पर 4 में 5 add करने पर sum क्या आता है so इस तरह से how many food balls do they have in all total कितने food balls है सब के मिला कर 9 food balls है so इसी तरह से हमें क्या करना है? addition करना है है ना simple? next देखते है I will see here यहाँ पर आपको 3, 2, 4 के addition करने को बोला अभी आप इस method से हमने जो उपर देखा है उसमें थर से कैसा करोंगे? पहले तो हमें 2 number pick करना होंगे हमने यह दो number को क्या किया? जूस कर लिया कि हम पहले फर्स्ट 2 number का addition करेंगे 3 और 2 का addition कितना होता है? 5 होता है तो see 3 प्लस 2 कितना हो गया? 5 हो गया अब हम क्या करेंगे? यह 5 यह दोनों कसम क्या आया? 5 आया तो 5 का आप क्या करेंगे हम? यस अब इस 5 में हम क्या करेंगे? यह 4 को add कर लेंगे 4 add कर लिए अभी 5 में 4 add कर लो 5 है 6, 7, 8, 9 कितना आया? 9 answer आया के 9? Yes देखते हैं next example see अभी हम दूसरे method से करेंगे यह तो एक method हो गया अभी दूसरा method देखेंगे इसमें क्या दिखाया है आपको? 3 number है, 2 number है और 4 number same इसी range होंगे इसी range का है तो 3 number को हमने क्या किया? as it is लिक लिक लिए जैसा कत ऐसा लिख लिए लेकिन अब क्या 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 है? यह 2 को और 4 को addition किया यह as it is लिख लिख लिए बट 2 और 4 को हमने addition किया तो 6 answer आया means sum क्या आया? 6 आया इसका मतलब यह होता है कि you can add the numbers in any order the sum remains the same यानि आप numbers को कौन से भी order में addition करोंगे तो उसका sum क्या होंगा change नहीं होंगा हमने यहाँ पर क्या किया था first two numbers का sum निकाला था और third number को उसमें add कर लिया था और इसमें क्या किया first number को हमने as it is रखा और last two numbers को हमने addition किया बट दोनों का answer 99 same आया ना yes so order change करने से कोई भी number की place change करने से sum क्या होंगा change नहीं होंगा यह करते हैं see here अभी हम यहाँ पर आपको arrow का निशान दिखाया है कि अभी यह first two number को addition करो अभी one और two का addition करो one, two, three three आया है हम यहाँ three लिख लेंगे और यह three as it is यहाँ पर लिख लेंगे क्यों लिखी यह three as it is क्योंकि हमको सिर्फ यहाँ पर बताया है कि इन दोनों का addition करके लिखो और यहाँ पर as it answer सेम है देखते है next exercise three point two addition करना है अभी इसने पहले हम यह two first two number का addition करेंगे पस्ट two digit का देखो टू में one का addition करो कितना होता है three होता है यह three हम लिख लेंगे यह three में यह six को add कर दू कितना होता है nine यह कर लेंगे again अभी हम क्या करेंगे यह one as it is रखेंगे यह दोनों का addition करेंगे three और four कितना होता है seven यह हमने as it is रखा था था ना अभी यह दोनों का addition करेंगे one और seven कितना होता है eight यह दोनों method से कर सकते है अभी क्या करेंगे first two digit को हम add कर लेंगे four और two कितना होता है six यह six और two का addition कर दो eight then again first two digit को हम क्या करेंगे add कर लेंगे 2 और 3 5 होता है 5 और 1 कितना होता है 6 अभी इसको भी इसी तरह करना है 3 और 3 कितना होता है 6 यह 6 में यह 3 add कर लो 9 समझ में आये इस तरह से यह जो है यह आपने try करने है easy है next देखते है आर्टिकल हमारा है addition of one digit numbers by making groups of 10 अभी one digit number का ही addition करना है लेकिन उसको ही हमको group 10 बना कर करना है देखते हैं रोहन had eight toffees रोहन के पास कितने toffees थे eight toffees थे तो यहाँ पर eight toffees है one two three four five six seven eight his mother gave him five more और उसके mother ने उसको और पांच toffees दिये थे five toffees और उसके mother ने उसे दिये थे यहाँ five toffees one two three four five how many toffees does he have in all उसके पास total मिलाकर कितने toffees हुए यह हमें question पूछ रहे हैं for example आपके पास पहले से eight toffees थे ओके आपके ममा ने आपको five toffees दिया है तो आप क्या करोंगे ten का एक अलग group बना लोंगे और जितने बचे हैं उसका एक अलग बना लोंगे तो रोहन ने भी ऐसा ही किया ten का यह जो यह box दिया गया है वो ten toffees का है box count करती है one two three four five six seven eight nine ten कितने है यह toffees box में ten toffees है इसलिए यहाँ पर one ten लिखाए one ten क्यों लिखाए क्योंकि ten का group है इसलिए ten और one time है two time है क्या no इसलिए one ten लिखाए और one two three कितने बच्चे है साइड में three बच्चे इसलिए three ones लिखाए यह ten ten के है क्यों group no यह only once once है one one time है यह ओके यह group नहीं है यह अलग-अलग है one तो इसलिए इसको three ones लिखाए ओके इस तरह से one ten means ten plus three ten में three का addition करने पर हो जाएगा thirteen okay so अगर हम इस तरह भी करते है तो same answer आएगा या तो फिर हम यह eight plus five भी करते है तो thirteen ही answer आएगा make a group of ten and add हमें पहले ten का group करना होगा then addition करना होगा रोहन has thirteen toffees in all रोहन के पास total कितने toffees हो गए थे thirteen next देखते है add the following अभी हम count कर लेंगे total कितने toffees है one two three four five six seven seven toffees है यहाँ one two three four five और यहाँ five है तो हमें पहले क्या करना होगा ten का group बनाना होगा चलो बनाते है one two three four five six seven eight nine ten यहाँ तक ten आ रहा है जो box बनाये हुआ है okay ten तक तो यहाँ पे ten का कितना group है एक ही time ten है न तो हम यहाँ पे लिख लेंगे one ten okay and ones कितने है one two तो यहाँ two ones लिख लेंगे यानि one ten means ten और यहाँ two okay तो ten plus two कितना होता है ten में two add करो eleven twelve twelve होता है न इसी तरह यह seven टॉफिस का इसी तरह यहाँ पर twelve ही answer आएंगा और अगर हम इस तरह भी करें तो one two three four five six seven इसलिए seven लिखाए और one two three four five इसलिए five लिखाए seven और five का addition करेंगे तो भी answer के आएंगा twelve ही आएंगा यह देखते है इसका भी हमें ten का गुरूप बनाना है one two three four five six seven eight nine ten यह box दिख रहा है यह box में जितने टॉफिस है वो ten का गुरूप है तो यहाँ पर भी one time ten है so one लिख लेंगे and once किते one two three four four once means छुटे छुटे टॉफिस जो है अलग-अलग वो once में आएंगे so one ten means ten और यह four as it is यह eight टॉफिस ते इसलिए eight यह six टॉफिस ते इसलिए six यह दोनों का addition करोंगे तो answer क्या आएंगा fourteen ही आएंगा इस तरह से यह जो two questions है यह आपको try करने है next देखते है यहाँ पर eight दिये है dot one two three four five six seven eight यह six number के six dot one two three four five six ओके अभी हम इसके addition करना है तो यह सबको एक साथ काउंट कर लेना होगा one two three four five six seven eight nine ten eleven twelve thirteen fourteen कितना आया fourteen आया चलिए fourteen लिखे आया use addition facts for ten to make groups of ten easily we know eight plus two is equals to ten eight plus two कितना होता है ten होता है ten ten के अगर group से आप addition करोंगे तो वो easy जाएंगा so make a group of ten now add the remaining four ones to the ten means यह क्या बोल रहा है कि इसको जब हम यह eight में two add कर लेते है समझो one two three four five six seven eight यह eight dots थे तो हम इसको box में लिख लेते है eight में और कितने add करेंगे तो ten बनेंगा two add करेंगे तो हम इसको भी box कर लेते हैं means यह 10 का एक group हो गया हमारे पास है ना यानि one ten हो गया हमारे पास और बागी के जो four बच गये थे वो add कर दू तो कितने हो गये fourteen हो जाएंगे यही बोल रहा है next करते है यह seven seven dot eight eight dot फैले हम क्या करेंगे ten का group बना लेंगे count करते है one two three four five six seven eight nine ten यहां तक हो रहा है हम यहां से ऐसा क्या कर लेंगे ten का एक group बना लेंगे okay तो यह कितना हो गया ten means one ten हो गया so यह one लिख लेंगे once कितने बच्चे है one two three four five कितने बच्चे है so five लिख लेंगे इसी तरह यह करेंगे यह nine थे तो nine dot यह nine number है तो nine dot इसको भी क्या करेंगे हम ten का group बना लेंगे one two three four five six seven eight nine ten यहां तक बन रहा है तो हम उसको ऐसा box में लिख लेंगे लिख लेंगे box में क्यों लिख रहे है किसका मतलब ऐसा आ रहा है कि eight जो है ones की प्लेस पर है और one जो है tens की प्लेस पर है tens means ten okay eighteen में one time ten आता है अब देखो six means six dot five means five dot अभी six को क्या किया है न count कर लेंगे हम पहले ten का group बना लेंगे one two three four five six seven eight nine ten यह तक आ रहा है ten यह group बना लेंगे और one लेंगे क्योंकि ten का एक group है इसलिए एक लिखाए और यह one हो देखाए इसलिए एक लिखाए इसी तरह से यह three questions आपने solve करना है okay